जितने भी नए यूटूबर है सबसे हमारी या रिक्वेस्ट है कि कुछ ऐसे गाइडलाइन्स में इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहा हूँ जिसको आपको फोलो करना बहुती आवस्यक है अगर आपको यूटूब चैनल पे रहना है तो अगर आप चाते हैं कि यूटूब चैनल से हम कुछ अर्निंग करें फीचर के लिए हम अपना कुछ कर पाएं तो आपको इतने भी गाइडलाइन्स में बताने जा रहा हूँ इनको अच्छी तरह से केरफुली तरीके से पूरी कम्प्लीट वीडियो को आप बाच करें जो सारी बातों को फोलो कीजिए और इसके साहब से काम कीजिए नहीं तो आपके चैनल डेलीट भी हो सकते हैं सारा सालों साल का मेहनत आपका बरबाद हो सकता है तो प्लीज इस वीडियो को कम्प्लीट देखें जो भी मैं गाइडलाइन बता रहा हूँ इनको आप फोलो कीजिए और इनको फोलो करने के साथ साथ जो मैं टिप्स दे रहा हूँ उन टिप्स को भी आप फोलो करें और उनके हिसाब से काम करें धन्यवाद हेलो गाईस अब से पहले आप सभी को नमस्कार दोस्तों अगर आप सभी नए यूटूबर है या फिर यूटूब पे काम करना चाहते हैं तो इनकी कुछ टर्म एंड कंडिशन्स हैं जिसके एकोडिंग ही आपको काम करना बड़ेगा अधरवाईच आप मेहनत करते जाएंगे आप हार्डवर करते जाएंगे लेकिन जब समय आएगा तब आप क्या करेंगे आपका सारा रेजल्ट जीरो हो जाएगा तो जितने भी नए यूटूबर हैं जो यूटूब से ये सोच के चल रहे हैं कि मुझे कुछ अर्निंग करनी है तो इनके लिए कुछ गाइड लाइन्स हैं उस गाइड लाइन को फोलो करना फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी है Otherwise आपका चैनल डिलीट भी हो सकता है suspended भी हो सकता है और जब आपका चैनल suspend हो जाएगा या डिलीट हो जाएगा तो उसमें आपको काफी अपसोश होगा कि कास अगर ये गल्ती मैं नहीं करता तो सायथ अभी हम यूटूब पे होते हैं तो इसमें बहुत सारी चीजे ऐसी हैं जिसको आपको नजर अंधाज नहीं करना पड़ेगा जैसे अगर हम बात करें तो आप सबसे पहले आप अपना कोई वीडियो का जो भी कटेगरी है आप सबसे पहले आप डिसाइड करें कि हमें किस टॉपिक पर वीडियो बनानी है बहुत सारे टॉपिक हो सकते हैं आप डांस का टॉपिक ले सकते हैं टीचिंग का टॉपिक ले सकते हैं श्टोरी का आप अराम से ले सकते हैं, तो कुछ ऐसे हैं, कुछ ऐसे कटेगरीज हैं, जिसको आपको सबसे पहले डिसाइड करना पड़ेगा, या तो फीर आज के डेट में चलना है कि हम क्या खा रहे हैं, हम क्या पहन रहे हैं, हम कहा जा रहे हैं, हम कहा आ रहे हैं, कैसे जा ब्लॉग बोलते हैं, तो इस टाइब का भी आप वीडियो बिना करके, आप पॉस्ट कर सकते हैं, अपना ब्लॉगिंग कर सकते हैं, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, आप एक केटेगरी डिसाइड कर लिजिए, कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो बना लिजी है उस topic पे आप video create कीजिए editing कीजिए song वगरा जो भी है आप उसमें mixing कीजिए और उसे आप upload करते हैं ठीक है एक तो ये परकार हो गया दूसरा ये हो गया कि जब भी आप video editing करते हैं तो आप हमेशा इस बात को ध्यान में रखें कि हम किसी चीज का किसी और other YouTuber का आप कोई भी material अगर आप ऐसा करते हैं तो आप copyright के सिकार हो सकते हैं और अगर आप इससे थोड़ा सा next step में अगर हम जाते हैं तो बहुत लोग क्या करते हैं कि video upload करते हैं बट subscriber उनका increase नहीं होता है तो वो क्या करते हैं किसी बड़े YouTuber से contact करते हैं और उनको कुछ पैसे देते हैं और वो आपको 1000 या फिर जो उनकी requirement होती है पैसे के according वो आपको subscriber provide कराते हैं तो यह रत चीज है आप ऐसा करने से बचें जो भी subscriber आपका हो genuine हो ऐसा नहीं है कि खरीद फरोक्त वाली बात यहां पे नहीं करनी चाहिए और next अगर हम बात करें तो कुछ लोग क्या करते हैं कि watch time जब उनका increase नहीं हो पाता है तो क्या करते हैं अपने ही mobile में वो कई सारे Gmail बना लेते हैं और उससे वो YouTube चैनल बना लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं अपना वीडियो अपलोड करते हैं और अपने ही चैनल के माध्यम से वो वीडियो को again and again watch करते हैं और वो सोचते हैं कि हम अपना ही वीडियो का watch time बढ़ा रहे हैं तो यह सारा सरी गलत है आप ऐसा करने से भी बचें जितना हो सकता है ना के बराबर अपना वीडियो watch करें और ऐसा जो watch time बढ़ाने का जो यह तरीका है इससे भी आपको बचना चीए ठीक है अगर हम next बात करें तो कुछ लोग ऐसा करते हैं कि जैसे subscriber नहीं बढ़ रहा है तो अपने friends अपने जो भी circle में लोग होते हैं बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं friends circle में 100-200 तो आदमी होते ही हैं उनका mobile पकड़ते हैं उनका YouTube open करते हैं और अपना channel search करते हैं और उनको subscribe कर देते हैं तो आपने subscriber तो कर दिया आपका subscriber बढ़ गया लेकिन जब आप video upload करेंगे तो watch time नहीं आएगा उसका सबसे बड़ा region यह है कि जब आपने video बनाया वो किस topic का है और जो आपने 200 subscriber उनसे mobile लेकर के जो भी तरीके से आपने subscriber चैनल को subscribe कर दिया आपके subscriber increase हो गए लेकिन क्या increase करने से वो आपके topic को पसंद कर रहा है गया हो सकता है उनमें से कोई cricket पसंद करता हो कोई movie पसंद करता हो कोई vlog पसंद करता हो कोई teaching line पसंद करता हो और आपने पता नहीं किस type का video upload किया है तो इसके कारण से आपके video पे व्यूज भी नहीं आएंगे और वो subscriber आपका किसी भी काम का नहीं रहेगा तो इन सारी चीजों को करने से बचें otherwise नहीं तो आपका मेहनत भी वेकार जाएगा copyright भी आ सकता है, व्यूज भी नहीं आएगा subscriber तो बढ़ेंगे लेकिन वो कोई काम का नहीं रहेगा इसलिए नहीं कि अगर वाच टाइम नहीं है तो आपका subscriber कोई काम का नहीं तो हमारी request यह है आप सभी से इतने भी नए यूटूबर है आपसे मेरी यह request है कि आप यह सब करने से बचें